नमस्कार, मैं डॉक्टर प्रियंका सोनी और आप देख रहे हैं TV20 NEWS, जहां हम आपके लिए लेकर आते हैं हर क्षेत्र से ताज़ा तरीन खबरें। अब एक नज़र खबरों की तरफ।
ये खबर आपको AZAMGARH से दिखा रहे हैं, जहां पर जिले के पीडब्ल्यूडी कार्यालय पर अटेवा ने बैठक कर मतदान के लिए जागरूक करने के साथ ही तहबरपुर व मेहनगर ब्लॉक में नई कार्यकारिणी का गठन किया। आपको बता दें, नई कार्यकारिणी के तहत तहबरपुर ब्लॉक से अध्यक्ष पद पर सूरभान चौहान को चुना गया। अटेवा जिला अध्यक्ष सुभाष चंद्र यादव ने कहा कि नई कार्यकारिणी के गठन से संगठन को मजबूती मिलेगी, साथ ही मतदान करने के लिए लोगों को जागरूक किया गया। बैठक के दौरान अटेवा ने अपने नारे को भी बुलंद किया। इस दौरान जो पुरानी पेंशन की बात करेगा वही यूपी में राज करेगा नारा लगाया गया। उत्तर प्रदेश ग्रामीण सफाई कर्मचारी संघ के जिला अध्यक्ष सीपी यादव ने कहा कि बैठक में सभी कर्मचारियों को मतदान के प्रति जागरूक करते हुए कहा गया कि फॉर्म 12 का उपयोग करते हुए अपने अपने मताधिकार का प्रयोग जरूर करें। इस दौरान झिनकू, रामसमुझ यादव, दुर्गा प्रसाद मिश्र, चंद्रजीत यादव, रामकेश यादव सहित अन्य पदाधिकारी व कार्यकर्ता उपस्थित रहे।
सीपी यादव जिला अध्यक्ष सफाई कर्मचारी संघ AZAMGARH. आज अटेवा संघ के जिला अध्यक्ष आदरणीय सुभाष चंद्र यादव जी के अध्यक्षता में पूरे ब्लॉक अध्यक्ष और मंत्री की एक बैठक बुलाई गई कि जो हमारे विधानसभा 2022 का मतदान 7 मार्च को होगा। समस्त कर्मचारियों को निर्देशित किया गया कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मतदान करें। यह मतदान के प्रचार करने के लिए, मतदाता जागरूक करने के लिए यह बैठक बुलाई गई है। हमारे जो ब्लॉक अध्यक्ष आए हैं वह अपने अपने ब्लॉक अध्यक्ष जाएंगे, अपने अपने कर्मचारियों को कहेंगे कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मतदान में सहयोग करें और आप लोग फार, फार्म जो यह फार्म है आर बारह भर कर जरूर इसका प्रयोग करें और सभी लोग मतदान करें।
अपना परिचय बता दीजिए।
मैं सुभाष चंद्र यादव, जिला अध्यक्ष अटेवा AZAMGARH.
क्या कार्यक्रम है?
आज का कार्यक्रम हमारे अटेवा की जनपद AZAMGARH के कुछ ब्लॉकों में जहां हमारा गठन नहीं था, वहां गठन करने के लिए एक संक्षिप्त बैठक बुलाई गई, जिसमें मतदाता जागरूकता अभियान के बारे में चर्चा करनी थी और चर्चा की भी गई। और उस क्रम में तहबरपुर मेहनगर में नई ब्लॉक इकाइयों का गठन किया गया। तहबरपुर में सूरभान चौहान जी को अध्यक्ष बनाया गया और उनसे एक सप्ताह में अपनी कार्यकारिणी को घोषित करने के लिए कहा गया।